नमस्कार देवी और सज्जनों, आज स्टेट सीरीज के सिलसिले में आगे बढ़ते हुए हम आपको ले चलते हैं karnatka की ओर। और आज की इस वीडियो के खत्म होने तक मैं कोशिश करूंगा कि karnatka के जितने भी महत्वपूर्ण फैक्ट, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हमारे एग्जाम के अंदर बन सकते हैं वो कवर अप कर लिए जाएं। ठीक है जी, बिना किसी देरी करे अगर हम बात करते हैं तो karnatka भारत के दक्षिणी, karnatka जो है बेटा आपका, ये भारत के दक्षिणी क्षेत्र के सबसे प्रसिद्ध राज्यों में से एक है। और अगर हम karnatka की सीमा पे पड़ने वाले राज्यों की चर्चा करें तो अगर आप देखें तो karnatka के इस तरफ एक राज्य है, एक इधर है, एक इधर है, एक यहां पे, एक यहां पे और एक यहां पे। तो karnatka के आसपास जितने भी राज्य, अगर karnatka के बॉर्डर राज्यों के बारे में एग्जामिनर आपसे सवाल पूछे कि karnatka के आसपास कौन-कौन से राज्य पड़ रहे हैं बेटा, तो यहां ध्यान दें पहले नंबर पे जो राज्य है वो है आपका महाराष्ट्र, उत्तर की तरफ। फिर थोड़ा आगे बढ़े तो हमें मिला अगला राज्य जिसका नाम था तेलंगाना। तेलंगाना के आगे थोड़ा बढ़े तो हमें मिला आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के बाद तमिलनाडु, तमिलनाडु के बाद केरला, और केरला के बाद यहाँ छोटा सा एक प्रांत जिसका नाम है गोवा, वो, और यहाँ पे पूरा आपका लक्षद्वीप सागर, या फिर मैं कह सकता हूं बे ऑफ बंगाल, अरब सागर जो है वो आपके इस तरफ है। तो अगर हम karnatka, अगर हम karnatka राज्य की बात करें बच्चा, तो आप देख सकते हैं karnatka के आसपास दक्षिण भारत के जितने प्रसिद्ध राज्य हैं वो सारे अपनी सीमा साझा करते हैं karnatka राज्य के साथ। ये इकलौता ऐसा दक्षिणी राज्य है जिससे दक्षिण भारत के सारे राज्य अपनी सीमा को टच कर रहे हैं। तो भाई एग्जाम के अंदर सवाल सिंपल सा आया कि karnatka के आसपास कौन-कौन से राज्य हैं, तो भाई पैटर्न शुरू कर लेंगे, महाराष्ट्र से तेलंगाना, तेलंगाना से आंध्र प्रदेश, फिर तमिलनाडु, फिर केरला, फिर उसके बाद अपना गोवा, एक छोटा सा राज्य। इतनी बातें क्लियर बेटा हमारे लिए। अब आगे बढ़ते हुए अगर हम बात करें karnatka के भौगोलिक क्षेत्र के बारे में थोड़ी बात चर्चा करें, तो अगर हम देखें तो भाई karnatka, हमें इतना पता होना चाहिए बेटा कि हमने जो राज्य का निर्माण करने की शुरुआत करी, उस राज्य के निर्माण की शुरुआत 1956 में हुई। हमने एक अधिनियम पारित किया और उस अधिनियम के तहत हमने भारत के अंदर 14 बड़े राज्य और 6 यूनियन टेरिटरीज का जन्म किया, और इसको हमने बोला गया राज्य पुनर्गठन आयोग, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट। तो उसी स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के बाद हमने क्या किया भाई, मैसूर स्टेट जो था 1 नवंबर 1956 को हमने क्या किया भाई, मैसूर स्टेट का नाम बदल के रख दिया करना, मतलब मैसूर स्टेट। फिर उसके बाद 1973 में इसी का नाम बदल के हमने karnatka कर दिया भाई, जो कर्नाटक रीजन के लिए बहुत प्रसिद्ध हुआ करता था। इसका जो सबसे बड़ा शहर है वो है बेंगलुरु, जिसको हम बेंगलोर भी कहते हैं, वो यहाँ की राजधानी मानी गई और इसके आसपास जो भी राज्य हैं वो हमने देख लिए। ये भारत का छठा सबसे बड़ा राज्य है, ठीक है, और आठवां सबसे बड़ा राज्य जनसंख्या के हिसाब से 2011 के जनगणना के हिसाब से ये सारी बातें हमें पता होनी चाहिए, ठीक है बेटा। तो सबसे पहले भाई मैसूर स्टेट के नाम से प्रसिद्ध हुआ 1 नवंबर 1956 में और 1973 में इसका नाम karnatka रख दिया गया। ये इस स्लाइड से बहुत इंपॉर्टेंट आवश्यक बात हम याद रखेंगे। फिर बेटा स्लाइड में अगर आगे बढ़ते हुए चर्चा करें कुछ और बातों की, तो भाई आगे बढ़ें तो हम अगर बात करें कि यहाँ पे प्रसिद्ध डांस कौन-कौन से, ऑल्दो अगर हम प्रसिद्ध डांसों से पहले, हम अगर नृत्य से पहले कुछ ऐसी बातों की चर्चा करें जो बातें हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं एग्जाम के प्रोस्पेक्टिव से थोड़ी सी और, तो चर्चा कर लेते हैं बेटा कि जो karnatka है, karnatka में कई सारी पर्वत श्रृंखलाएं हैं। अगर karnatka के पर्वत श्रृंखलाएं की बात करें तो बच्चे ध्यान दें इधर, यहां से यहां तक देखें, यहां से यहां तक का जो भारत का तट है और यहां से यहां तक का जो भारत का तट है, इसको मुख्यतः हमने दो भागों में विभाजित कर दिया है, ठीक है बेटा। इधर वाला जो है ये भारत का वेस्ट पश्चिमी तट है, इधर वाला जो है ये पूर्वी तट है। जो पश्चिमी तट है ये बेटा, पश्चिमी तट को हम वेस्टर्न घाट के नाम से जानते हैं और इन्हीं वेस्टर्न घाट के इस, इस वाले क्षेत्र के अंदर karnatka में कई सारी पर्वत श्रृंखलाएं हैं, जिसमें जो मुख्यतः हम बात करें तो भाई एक पहाड़ है बेटा आपको कुद्रेमुख की पहाड़ियां, कुद्रेमुख। फिर बेटा आगे अगर हम बात करें तो यहां पे मुलयानगिरी बेटा। फिर अगर हम लिखें अगली पर्वत श्रृंखला that is Brahmagiri, ठीक है बच्चा। ब्रह्मगिरी के बाद बेटा बाबा बुदान की पहाड़ियां, ठीक है। और ये जो प्रसिद्ध पहाड़ियां हैं ये karnatka की प्रसिद्ध पर्वत श्रृंखलाएं हैं। और यहाँ पे बेटा एक और पहाड़ी से नंदी हिल्स के नाम से जाना जाता है, वो भी प्रसिद्ध है। तो जो मुलयानगिरी है सबसे ऊंची श्रृंखलाओं में से एक है वहां की, और ये यहाँ की इंपॉर्टेंट पर्वत श्रृंखलाएं हैं। बात समझिए बेटा। तो karnatka के भौगोलिक क्षेत्र के बारे में अगर हम पढ़ते हुए आगे बढ़े तो हमें यहाँ के सारे जो बड़े पहाड़ हैं इनके बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो फटाफट अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो भाई इसको कॉपी कर लेंगे, हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट फैक्ट हो सकता है। अब बेटा अगर हम चर्चा करें यहाँ के इंपॉर्टेंट डांसेस की, तो देखिए भाई karnatka जो राज्य है अपने कई नृत्यों के लिए प्रसिद्ध है, लेकिन वहां पे बेटा सबसे जो महत्वपूर्ण जो डांस फॉर्म है वो है यहाँ का डोलू कुनीथा।
जो डोलू कुनीता है, ये यहाँ का सबसे प्रसिद्ध डांसों में से एक है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं भाई यहाँ पे जनरली कनेक्शन ढोल से है इसका, तो डोलू कुनीता किस राज्य का प्रसिद्ध है? डोलू कुनीता जो है ये karnatka राज्य का प्रसिद्ध डांस है। ठीक है भाई, कहानी में अगर हम आगे बढ़े तो कहानी में अगर हम और इसके डांस की बात करें तो कई सारे डांसों के लिए प्रसिद्ध है राज्य, जिसमें यशगान, ठीक है जी, कुनीता देख ही लिया हमने, उसके बाद कृष्ण प्रांजिता और भूता, ठीक है, एक भूता कोला नाम से एक प्रसिद्ध डांस है बेटा, ये भी यहाँ प्रसिद्ध है। फेस्टिवल्स की बात करें तो कंबल बफेलो रेस, उगादी पता है आंध्र प्रदेश का है, हम्पी फेस्टिवल बेटा सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, वीरामुडी ब्रह्मोत्सव ये भी देखेंगे, ठीक है। उसके बाद वैसे बेसिकली अगर हम बात करें तो अब हम्पी फेस्टिवल को और वीरामला, ये तीन बातें विशेष तौर पे याद रखेंगे, इस राज्य के इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स में से हैं ये। फिर बेटा जो भौगोलिक क्षेत्रों में आगे बढ़ते अगर हम बात करें यहाँ पे कौन कौन से महत्वपूर्ण नेशनल पार्क हैं, तो भाई देख लें भाई, Anshi national park, Bandipur national park, Bannerghatta national park, ये तीन यहाँ के सबसे इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है। उसके बाद अगर चर्चा करें तो कुद्रेमुख और नागरहोल के नेशनल पार्क, तो एक दो तीन चार पांच जो है इंपॉर्टेंट यहाँ पे नेशनल पार्क है। और उसके बाद अगर हम देखें यहाँ पे भाई तो बांद्रा टाइगर रिजर्व है, बिलगिरी टाइगर रिजर्व है और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। तो याद रखेंगे टाइगर रिजर्व के साथ साथ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो इंपॉर्टेंट है और नेशनल पार्क की स्लाइड के अंदर है, सातों बातें आप याद कर लेंगे। फिर बेटा अगर हम बात करें जो इंपॉर्टेंट नदियों की बात करें तो जो karnatka है यह प्रसिद्ध है बेटा एक नदी के लिए बेटा, उसका नाम है शरावती रिवर। कौन सी बेटा आपकी है? शरावती नदी। अब अगर शरावती की बात करूं तो शरावती बेटा ये भारत के, ये जो गिरती है बेटा ये अरब सागर में गिरती है। ये कौन सागर में गिर रही है? अरब सागर में। और सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है बेटा, इस पे भारत का सबसे ऊंचा जो झरना है जॉग फॉल्स, ऊंचे झरनों में से एक है जॉग जलप्रपात, वो स्थित है शरावती रिवर पे जो karnatka के अंदर बहती है। दूसरी बेटा अगर हम बात करें तो एक नदी है मांडोवी नदी, इसको हम मांडोवी के नाम से प्रसिद्ध है। तो जो मांडोवी है बेटा ये karnatka और गोवा दो राज्यों में बहती, देखा था हमने गोवा अपनी सीमा साझा कर रहा है karnatka के साथ, तो उस वाले क्षेत्र में बेटा एक नदी बहती है मांडोवी रिवर, ठीक है जी। और उसके बाद अगर हम बात करें बेटा तो यहाँ पे जो अघाशनी रिवर है, ये अघाशनी रिवर है, इसको इस तरीके से मैं हाईलाइट जानबूझ के कर रहा हूं बेटा क्योंकि अभी दो फरवरी को, ठीक है, दो फरवरी 2024 जो था इसमें हमने क्या किया, वेटलैंड दिवस मनाया और भारत के अंदर पहले 75 वेटलैंड साइट हुआ करते थे, अब 80 हैं, जिसमें हमने पांच जो है नए जोड़े, इसमें तीन जो है वो karnatka राज्य से है। उसी तीन में से एक है बेटा अघाशनी वेटलैंड्स। तो अघाशनी वेटलैंड karnatka का वेटलैंड है और साथ ही साथ अघाशनी रिवर जो है karnatka की नदी है। तो ये भी बेटा याद रखेंगे, फाइव बातें हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट बन सकता है ये वाला पॉइंट, करंट अफेयर का हिस्सा बन रहा है ये, ठीक है जी। तो अगर हम इतनी बातें पढ़ लेते हैं तो हमें ये सारी बातें पता होनी चाहिए कि important dances, festivals, national park कौन सा है और यहाँ की प्रमुख नदियां कौन कौन सी हैं। अच्छा, एक पॉइंट और बेटा यहाँ समझ लेना है आपको कि जो karnatka है, भारत में कई सारी नदियां हैं बेटा, karnatka जो है भारत की एक प्रसिद्ध नदी जिसको हम कहते हैं बेटा कावेरी, तो भारत की जो एक प्रसिद्ध नदी है कावेरी, जो तमिलनाडु karnatka क्षेत्र से बहती है, वो जो नदी है इसका उद्गम भी karnatka के अंदर होता है। और karnatka में एक स्थान है ब्रह्मगिरी की पर्वत श्रृंखलाएं, देखा था अभी हमने, तो karnatka के जो ब्रह्मगिरी पर्वत श्रृंखलाएं हैं वहां से कावेरी नदी का उद्गम हुआ और कावेरी karnatka से बहते हुए तमिलनाडु, उसके बाद फाइनली आके गिर जाती है ये अरब सागर, बे ऑफ बंगाल के अंदर। तो भाई इतनी बातें आप karnatka के बारे में याद रखेंगे तो आपके लिए बातें सही से रहेंगी। मिलते हैं भाई अपने अगले नेक्स्ट वीडियो में, जहां हम अगले राज्य को पढ़ेंगे। तो कैसे karnatka और कैसे केरला की सीरीज को कंप्लीट करें अगले क्लास में। तब तक ध्यान दें, keep learning, bye bye, thank you.